हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे एम आर एजुकेशन चैनल पर। आज हम बात करेंगे स्टेनोग्राफी के बारे में। स्टेनोग्राफी करने में कितना समय लगता है। चाहे अब आप सभी का हमेशा से क्वेश्चन रहता है कि शॉर्ट हैंड सीखने में कितना समय लगता है, चाहे वो हिंदी में शॉर्ट हैंड हो या इंग्लिश में शॉर्ट हैंड हो। अगर हम हिंदी शॉर्ट हैंड या इंग्लिश शॉर्ट हैंड में सीखना चाहते हैं तो अधिकांश एग्ज़ाम में हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट की स्पीड चाहिए होती है और इसके लिए हमें लगभग सिक्स टू सेवन मंथ का समय भी लग सकता है और या फिर कहें तो हमें एक साल का समय भी लग सकता है और यह अपनी मेहनत पर निर्भर करता है। और अगर स्टेनो अब देखते हैं कि स्टेनो हमें ऑनलाइन सीखनी चाहिए या फिर ऑफलाइन सीखनी चाहिए, तो मैं आपको बता दूं कि हम स्टेनो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीक़ों से सीख सकते हैं और यह अब आप पर निर्भर करता है कि आप ऑफलाइन करना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन। यदि आपके पास आसपास कोई टीचर है तो आप ऑफलाइन ज्वाइन कर सकते हैं और यदि आपके आस और यदि आप ऑनलाइन सीखना चाहते हैं तो आप घर बैठे हमारे ज़रिए सीख सकते हैं। और अब हम बात करेंगे कि स्टेनो में गवर्नमेंट जॉब के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो आ, हम देखते हैं कि स्टेनो एग्ज़ाम के मुकाबले अदर गवर्नमेंट एग्ज़ाम के फॉर्म की संख्या भी ज़्यादा रहती है और जिससे इनमें गवर्नमेंट जॉब के चांसेस थोड़े कम हो कम हो जाते हैं। और स्टेनो एग्ज़ाम में अदर एग्ज़ाम के मुकाबले रिटन एग्ज़ाम का लेवल थोड़ा ज़्यादा कम रहता है और तो इससे इससे अदर गवर्नमेंट एग्ज़ाम के मुकाबले स्टेनो एग्ज़ाम के सिलेक्शन के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो अब यह वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.